यूरोप में राष्ट्रवाद। आज का हमारा टॉपिक है जुलाई 1830 की क्रांति। class10th का फर्स्ट चैप्टर का ये टॉपिक है जुलाई 1830 की क्रांति। तो हम लोग आज के इस वीडियो में जानेंगे कि जुलाई 1830 की क्रांति में क्या हुआ था, किन कारणों से हुआ था, इन सारे चीज़ों पे आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel learn history with Rekha में। और चलिए हम लोग जो है जानते हैं कि जुलाई 1830 की क्रांति क्यों हुई थी, किन कारणों से हुई थी और इसका परिणाम क्या निकला था। चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और स्टार्ट करते हैं कि 1830 की क्रांति जो है जुलाई में जो हुई थी वो क्यों हुई थी, किन कारणों से हुई थी और कहाँ हुई थी। सबसे इम्पॉर्टेंट तो ये है कि कहाँ हुई थी। तो जुलाई 1830 की जो क्रांति है ये कहाँ हुई थी? तो ये फ्रांस में हुई थी। फ्रांस में, क्योंकि यूरोप में राष्ट्रवाद का आने में फ्रांस का बहुत ज़्यादा जो है इम्पॉर्टेंट रोल रहा है। फ्रांसीसी क्रांति जो है यूरोप में राष्ट्रवाद लाने के लिए कहीं ना कहीं जो है वो रिस्पॉन्सिबल रही। उसके वजह से ही जो है आपका जो है पूरे यूरोप में रह, जो है राष्ट्रवाद की भावना जो है लोगों के मन में जागृत हुई। लेकिन फ्रांसीसी क्रांति होने के बावजूद फ्रांस जो है एक गणतंत्र देश बनने के बाद फिर वापस जो से जो है एक राजतंत्र देश बन जाता है, जब नेपोलियन जो है वो सत्ता को अपने हाथ में लेता है। नेपोलियन जो है 1804 में फ्रांस में वापस राजतंत्र को ला देता है। नेपोलियन जो है विश्व विजयी बनना चाहता था और वो अपने आप को यूरोप का राष्ट्र निर्माता मानता था। तो उसने जो है अपने पीरियड में यूरोप का पूरा नक्शा ही बदल दिया था। लेकिन हर किसी का अंत होता है, तो उसी तरह से नेपोलियन का भी अंत हुआ। नेपोलियन 1815 में वाटरलू के युद्ध में हार जाता है और उसके बाद से जो है यूरोप की कहानी कुछ और हो जाती है। 1815 में वियना समझौता होता है, वियना कांग्रेस का जो है एक सम्मेलन होता है जिसमें की अध्यक्षता जो है वो मेटरनिक करता है और वो फ्रांस में बल्कि पूरे यूरोप में चेंजेस लाता है और फ्रांस में फिर से वापस जो है वो जो बर्बन डायनास्टी जो था उसको वो वापस स्थापित कर देता है। ये सिलसिला जो है आपका चलता रहता है और आगे चल कर के जो है 1830 का जब समय आता है तो 1830 में बर्बन डायनेस्टी का ही जो है एक शासक था चार्ल्स टेंथ, वो शासक बनता है, लेकिन वो एक निरंकुश और प्रतिक्रियावादी शासक था। निरंकुश शासक होने का और प्रतिक्रियावादी शासक होने का मतलब क्या होता है? तो निरंकुश शासक जो है जो पूरे जो है ऐश्वर्य विलासिता में डूबा हुआ है, प्रजा से जो है उसका कोई लेना देना नहीं है, प्रजा की कार्यों से, प्रजा की जो है हमें क्या भलाई करनी चाहिए, प्रजा के लिए हमें क्या काम इम्पोर्टेंट है, सब किसी चीज़ से नहीं, सिर्फ उसे अपने आप से मतलब होता है।
प्रतिक्रियावादी शासक मतलब वो पुरानी चीज़ों को लेकर के चल रहा है, किसी भी चीज़ पे कोई रिएक्ट नहीं कर रहा है कि कुछ परिवर्तन चाहिए, कुछ चेंजेस चाहिए। तो चार्ल्स दसम जो था, चार्ल्स टेंथ जो था, वो एक निरंकुश और प्रतिक्रियावादी शासक था, जिसने फ्रांस में उभर रहे राष्ट्रीयता एवं जनतंत्रवादी भावनाओं को दबाने का प्रयास किया था, क्योंकि वो निरंकुश शासक था और प्रतिक्रियावादी शासक था। तो वो राष्ट्रीयता की जो भावना लोगों में जो जागृत हो रही थी उसको उसने क्या किया, दबाने का प्रयास किया। मीन्स राष्ट्रवाद को दबाने का वो प्रयास कर रहा था। जनतंत्रवादी मतलब जनता के थ्रू या लोगों के थ्रू जो विचार उभर करके सामने आते थे उसको भी जो है उसने दबाने का प्रयास किया था। इसके अलावा उसने और क्या कार्य किए, तो उसने जो है एक प्रतिक्रियावादी, क्योंकि वो खुद एक प्रतिक्रिया प्रतिक्रियावादी जो है विचार का व्यक्ति था, तो उसने क्या किया कि वो प्रतिक्रियावादी विचार के ही व्यक्ति को जो है प्रधानमंत्री नियुक्त कर देता है। अब प्रतिक्रियावादी वो खुद भी था और खुद वैसे ही लोगों को उसने जो है ले आया, तो स्थिति और भी धीरे धीरे जो है वो गंभीर होती चली गई। अब क्या हुआ कि जो सास प्रधानमंत्री बना वो था कौन, तो पॉलिग्निक जो था वो प्रधानमंत्री उसे नियुक्त किया गया और वो प्रतिक्रियावादी विचार का व्यक्ति था। तो पॉलिग्निक ने जो है क्या किया कि वो लुई एटीन के द्वारा जो स्थापित समान नागरिक संहिता थी उसके स्थान पर एक शक्तिशाली अभिजात वर्ग की स्थापना करने का प्रयास किया और उसे विशेषाधिकारों से विभूषित किया। मतलब कि जो समान नागरिक संहिता था, जो किसने, जिसे किसने लाया था, तो लुई एटीन ने जो है उसे स्थापित किया था और उसे जो है शक्तिशाली अभिजात वर्गों में उसने कन्वर्ट करने का प्रयास किया, मतलब उसको हटा करके उसने अभिजात वर्गों को लाने का प्रयास किया और उसे विशेषाधिकार से विभूषित भी, मतलब उसको स्पेशल राइट भी दे दिया। ये प्रयास किया गया किसके द्वारा, पॉलिग्निक के द्वारा, जो एक वहाँ का फ्रांस का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। अब इससे होता क्या है कि उदारवादी जो है इसे क्या समझने लगे कि ये जो है क्रांति के विरुद्ध कोई षड्यंत्र है, मतलब ये हमारे विरुद्ध जो है षड्यंत्र रचा जा रहा है। प्रतिनिधि सदन और उदारवादी जो लोग, उदारवादी जो लोग थे वो लोग जो है पॉलिग्निक के विरुद्ध जो है गहरा असंतोष प्रकट करते हैं कि नहीं भाई ये सही नहीं है, इसका डिसीजन सही नहीं है, इसके कार्य जो है वो सही नहीं है। तो इन लोग, इन लोगों के मन में जो है असंतोष की भावना जो है वो आ जाती है और ये लोग अपना असंतोष जो है वो प्रकट करने लगते हैं। चार्ल्स टेंथ जो है वो क्या करता है इसके बाद, वो इस पे जो है प्रतिक्रिया, मतलब वो एक्शन में आ जाता है और 25 जून नहीं, यहाँ जुलाई होगा, 25 जुलाई 1830 को जो है वो क्या करता है कि यहाँ पे सॉरी टाइपिंग मिस्टेक है, चार अध्यादेश जो है वो क्या कर देता है कि चार अध्यादेश जो है उदार तत्वों का गला घोटने के लिए वो पास कर देता है।
मतलब जो उदारवादी विचारधारा के जो लोग थे, जो राष्ट्रवादी विचारधारा के जो लोग थे, उन लोगों के अगेंस्ट जो वो चार अध्यादेश जो है लिया। अब चार अध्यादेश मतलब वैसे चार तरह के लॉ जो उनके अगेंस्ट में हो, तो चार अध्यादेश को जो है वो लाता है। जो वो कैसे अध्यादेश थे, तो उदार तत्वों का गला घोटने के का प्रयास किया। अब गला घोटने का मतलब आपको ये नहीं समझ लेना कि उसका गला दबाने का प्रयास किया गया, मतलब ऐसे कानून लाए गए जो, जो उन लोगों के अगेंस्ट थे। तो अब इससे होता क्या है कि इस अध्यादेश के विरोध में पूरे पेरिस में जो है क्रांति की लहर दौड़ जाती है, क्योंकि जो कानून बनाए गए थे, जो अध्यादेश लाए गए थे, वो सही नहीं थे, वो उन लोगों के अगेंस्ट थे। तो उन लोगों ने भी जो है आवाज़ उठाने का प्रयास किया और ये आवाज़ उन लोगों ने किस वे में लिया, तो वो लोग जो है क्रांति ला दिए और पूरे पेरिस में जो है क्रांति की लहर दौड़ गई। क्योंकि जो है ये घटना 1830 में हुई थी और ये एक गृह युद्ध में प्रारंभ हो गया और अठारह तीस, 1830 में होने की वजह से इसे 1830 की क्रांति कहा गया, क्योंकि ये जुलाई मंथ में हुआ था, इसीलिए इसे जुलाई 1830 की क्रांति के नाम से जाना जाता है। अब जो है जब ये क्रांति जो है पूरे जो है एकदम चरमोत्कर्ष पे थी, सभी जगह जो है ये क्रांति जो है फैल गई, तो चार्ल्स टेंथ जो है वो क्या करता है कि वो गद्दी त्याग देता है और त्याग के इंग्लैंड भाग जाता है, क्योंकि वो देखता है कि अब स्थिति को मैं जो है संभाल नहीं सकता, वो मेरे काबू से बाहर है। तो वो क्या करता है कि वो गद्दी त्याग करके, मतलब अपने जो है पद का त्याग करके वो इंग्लैंड भाग जाता है। अब इंग्लैंड चले जाने के बाद जो है अब तो फ्रांस का जो है जो शासक है, जो, जो था, जो फ्रांस की जो गद्दी थी, जो तख्त था, वो तो खाली हो गया। तो होता क्या है कि चार्ल्स टेंथ के जाने के साथ ही जो बर्बन डायनेस्टी थी, जो बुर्बो वंश था, उसका अंत हो जाता है। तो क्योंकि वो तख्त वहाँ का खाली था तो वहाँ पे शासक चाहिए था उन लोगों को। तो बुर्बो वंश के स्थान पे वो लोग क्या करते हैं कि फ्रांस में ऑर्लियंस वंश जो है, ऑर्लियंस वंश जो था उसकी को सत्ता सौंप दी जाती है। अब जो है सत्ता जब नए वंश के हाथ में आती है तो वो नया शासक भी हमें अब देखने को मिलेगा। तो लुई फिलिप्स जो था वो शासक उसे नियुक्त किया गया और क्योंकि लुई फिलिप जो है उदारवादियों, पत्रकारों एवं पेरिस की जनता के समर्थन से जो है वो शासक बना था, तो इसलिए जो है उस वो सही तरीके से था और वो लोगों के समर्थन से शासक बना था, तो उसको जो है मान्यता भी मिली। अब लुई फिलिप जो था, इसकी नीतियाँ जो थी वो उदारवादियों के पक्ष में थी, संवैधानिक गणतंत्र में निहित थी, तो इसलिए जनता इन्हें पसंद कर रही थी। लेकिन देखा जाए तो आगे हम लोग जब देखेंगे कि 1848 में जो क्रांति होती है वो इसी के अगेंस्ट होती है, क्योंकि फिर आगे चल कर के लोग इनके इसके नीतियों से जो है वो खुश नहीं होते हैं और वो लोग फिर से चेंजेस चाहते हैं। तो जुलाई 1830 की क्रांति के बाद फ्रांस में फिर से 1848 में क्रांति होती है। तो क्योंकि हम लोग का टॉपिक है जुलाई 1830 की क्रांति, तो इसको हम लोग एक बार रिव्यू कर लेते हैं कि इसका जो है शॉर्ट में समझते हैं कि फ्रांस में जो है जुलाई 1830 की क्रांति में हुआ क्या था। तो इसको जो है शॉर्ट में हम लोग देखते हैं। जुलाई 1830 की जो क्रांति हुई थी वो चार्ल्स दशम के समय में हुई थी और चार्ल्स टेंथ जो था वो एक कैसा शासक था, तो निरंकुश और प्रतिक्रियावादी शासक था। वो राष्ट्रवादियों और जो है जनतंत्रवादियों के, की भावनाओं को जो है दबाने का प्रयास करता था, उनके वो अगेंस्ट था और इसी के जवाब देने के लिए या फिर जो है वो अपने विचार से विचार वाले लोगों को जो है वो सत्ता में लाना चाहता था। तो वो क्या करता है कि पॉलिग्निक जो था उसे प्रधानमंत्री नियुक्त कर देता है और पॉलिग्निक क्या करता है कि लुई अठारहवें के द्वारा जो समान नागरिक नागरिक संहिता लाई गई थी उसके स्थान पर अभिजात वर्ग की स्थापना करता है और उन्हें विशेषाधिकार से विभूषित कर देता है। अब होता क्या है कि उदारवादी विचारधारा के जो लोग थे वो लोग क्या समझते हैं कि ये हमारे विरुद्ध षड्यंत्र रचा जा रहा है और जो है प्रतिनिधि सदन के जो लोग थे, उदारवादी जो लोग थे, वो लोग जो है पॉलिग्निक के अगेंस्ट जो है अपने असंतोष को प्रकट करते हैं। अब जवाब में जो है चार्ल्स टेंथ क्या करता है कि प्रतिक्रिया स्वरूप वो क्या कर देता है कि 25 जुलाई 1830 को जो है वो चार अध्यादेश जो है वो लागू कर देता है। और वो चार अध्यादेश क्या थे, तो उदारवादियों का एक तरीके से गला घोटने के समान था। तो इसके जवाब में जो है पूरे पेरिस में क्या होता है कि उस चार अध्यादेश के अगेंस्ट में एक क्रांति की लहर दौड़ जाती है और पूरे पेरिस में, पूरे फ्रांस में जो है गृह युद्ध प्रारंभ हो जाता है। क्योंकि ये घटना जो है आपका जुलाई में 1830 में हुई थी, इसीलिए इसे 1830 की क्रांति के नाम से जाना जाता है और स्पेशली जुलाई 1830 की क्रांति के नाम से जाना जाता है। लेकिन देखा जाए तो ये जून के अंत में शुरू हुआ था और ये घटना जो है जुलाई तक चली, इसलिए इसे जुलाई की क्रांति के नाम से जानते हैं। जब ये क्रांति जो है आपका स्टार्ट हो गया था तो चार्ल्स टेंथ जब देखता है कि ये हमारे हाथ से बाहर का है, अब मैं इस पर नहीं संभाल सकता हूँ, तो वो पद को त्याग करके इंग्लैंड चला जाता है। और इंग्लैंड जाने के बाद जो है जो है बुर्बो वंश का फ्रांस में अंत हो जाता है और बुर्बो वंश के स्थान पर जो है एक नए वंश की स्थापना होती है और नया वंश था आपका आलियंस वंश। आलियंस वंश जो था इसके शासक जो है लुई फिलिप जो है वो बनाए जाते हैं और लुई फिलिप्स को जो है समर्थन प्राप्त था उदारवादियों का, पत्रकारों का और पेरिस की जनता का। लुई फिलिप्स जो है ये भी जो है उसकी नीतियाँ जो थीं वो उदारवादियों के पक्ष में थी और संवैधानिक गणतंत्र में निहित थी। अब हम लोग जो है थोड़ा देख लेते हैं कि इस क्रांति का प्रभाव क्या हुआ। तो इस क्रांति का प्रभाव जो है वो हमें देखने को क्या मिल रहा है कि जुलाई की क्रांति इस बात की सूचक थी कि देश में कट्टर जो है राजसत्तावादियों का प्रभाव कम हो रहा था, क्योंकि राजसत्तावादी जो लोग थे उन लोगों का प्रभाव हमें इस जुलाई की क्रांति में कम होता नजर आया। वास्तव में यह क्रांति मध्य वर्ग और लोक संप्रभुत्व के सिद्धांतों की देन थी। देखा जाए तो वास्तव में ये क्रांति जो है किन लोगों के, के की देन थी, तो मध्य वर्ग का और लोक संप्रभुत्व के सिद्धांतों का then था। इस क्रांति का प्रभाव सिर्फ फ्रांस पर ही नहीं बल्कि पूरे यूरोप पर पड़ा था और ये इससे जो है पूरे यूरोप में राष्ट्र राष्ट्रीयता और देशभक्ति की भावना का विकास हुआ था।
तो ये जो है इस क्रांति का प्रभाव था। फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अगर किसी भी तरह की जो है वीडियो में कमी या फिर अगर आपका कोई टॉपिक हो स्पेशल तो हमें जो है कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं उस वीडियो उस टॉपिक पे जो है वीडियो बनाने का प्रयास करूंगी ताकि जो है आपकी नीड जो है वो पूरी हो सके।
और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक बार फिर से मैं जो है रिपीट कर रही हूँ अपने शब्दों को कि आप जो है वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे जो है लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को। बहुत जल्द हम लोग मिलते हैं इसी चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक में। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.